दोस्तों, Bihar Board इंटर में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ये आवेदन 19 जून से लेकर 28 जून के बीच होना है, लेकिन अभी तक इंटर में नामांकन के लिए Bihar Board की official website O F S S Bihar dot in open नहीं हो रहा है। अगर आपके साथ भी इस तरह की समस्या है तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, Hindi help master YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसे दबाकर ऑल कर लीजिए, ताकि मैं जैसे कोई नई वीडियो आप लोगों के लिए लाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, Bihar Board में इंटर में नामांकन के लिए official website O F S S Bihar dot in properly work नहीं कर रहा है। जैसे ही आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ओपन करते होंगे तो आपको वहां पर सर्वर फेल्ड दिखाई देता होगा या पूर्ण रूप से ओपन नहीं होता होगा। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, और सबसे बड़ी सवाल ये है, क्या आपको ऑनलाइन आवेदन करनी चाहिए अगर प्रॉपरली ओपन नहीं होता है? तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि आपको ऑनलाइन आवेदन अभी नहीं करनी है। जैसे कि आपको पता है, 19 जून से 28 जून टाइम Bihar Board के द्वारा निर्धारित की गई है। आपको बता दूं कि ये टाइम को एक्सटेंड किया जाएगा। आगे आने वाले कुछ समय बाद, कुछ दिन बाद इस टाइम को एक्सटेंड किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पहले ही 4-5 दिन टाइम ख़राब हो चुका है सर्वर फेल्ड की वजह से। और आपका जो सबसे बड़ा सवाल है कि ऐसे में अगर वेबसाइट ओपन हो भी जाता है तो ऑनलाइन आवेदन करना चाहिए या नहीं, तो इस पर मैं कहना चाहूँगा कि अभी आपको ऑनलाइन आवेदन नहीं करना चाहिए। जब तक वेबसाइट प्रॉपरली ओपन नहीं होता है आपको ऑनलाइन आवेदन नहीं करना चाहिए। अगर आप फॉर्म को भर भी देते हैं और सबमिट कर भी देते हैं तो हो सकता है कि आपका फॉर्म जो है पूर्ण रूप से सबमिट न हो, वेबसाइट पर पूर्ण रूप से सबमिट न हो और आपके मोबाइल में शो हो जाए कि आपने पूर्ण रूप से सबमिट कर दी है। तो इस तरह की ग्लिच पिछले कुछ सालों में भी देखा गया है और इस साल भी ऐसा हो सकता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जैसे ही प्रॉपरली वेबसाइट ओपन होना शुरू हो जाएगा उसके बाद ही आपको ऑनलाइन आवेदन करनी है। बाकी इस वीडियो के माध्यम से मुझे बस इतना ही आप लोगों को कहना था कि अभी जब तक साइट प्रॉपरली ओपन नहीं होता है आपको ऑनलाइन आवेदन नहीं करनी है। और सबसे बड़ी बात कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टाइम का जो लिमिटेशन है उसे बाद में एक्सटेंड किया जाएगा Bihar Board के तरफ से, क्योंकि आपको पता ही है कि पहले ही ऑनलाइन आवेदन की जो 4-5 दिन था वो बर्बाद हो चुका है सर्वर फेल्ड के कारण, इसलिए टाइम को बाद में एक्सटेंड किया जाएगा। आपको बिल्कुल भी इस पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, सर्वर की समस्या पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाए, ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो जाए तो इसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले, इसलिए आप इस चैनल को Subscribe कर लीजिए। बगल में बेल आइकन होगा उसे दबाकर ऑल कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही अगला वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।